तो दोस्तो इस बार आपका जो finance accounts assistant का exam है दो most important topic जो है उसमें आपके एक तो था आपका reorganization act जो हम लोग कर चुकी है ठीक है हर एक पार्ट हमने उसमें हर एक चीज हर एक पॉइंट जो है वो कबर किया है total 55 pages की जो भी PDF थी वो पने पूरी खुद पड़ी थी आपको एक एक प ठीक है और दूसरा में इन important topic क्या आपका role of RBI ठीक है ये कुछ ऐसे topics हैं दो जिसमें से chances यह हैं कि तीन से चार नंबर के questions आपको पूछे जा सकते हैं ये इतने important topics हैं ठीक है तो आज हम पढ़ेंगे role of RBI जो JNK Reorganization Act है उसके दो पार्ट है मैं cover कर चुका हूँ मैं description में link जे दूँगा वहाँ से जाके उसको भी देख सकते हैं तो start करते हैं अगर अब मेरे चैनल पे new हो तो चैनल को subscribe करना bell icon को press करना ताकि आपको regular updates मिलते रहें तो start करते हैं अपना RBI ठीक है आज आते हैं सबसे पहले RBI ठीक है अब नाम पे आ जाओ RBI मतलब Reserve Bank of India ठीक है RBI Reserve Bank of India अगर अब में आपको ना हर slide जब आएगी तो हर slide में आपको यह चीज़ भी बताता जाओंगा कि इस slide में से आपका क्या question बन सकता है ठीक है वो भी मैं आपको बताता जाओंगा तो पूछ सकते हैं आपको कि India का Central Bank कौन सा है ठीक है तो आपको चार options दे देंगे उसमें से एक RBI होगा तो अगर बड़ा ही low level का paper हुआ तो उसमें यह चीज़ बूच सकते हैं ठीक है कि Central Bank कौन सा हमारा वहा है RBI मतलब Reserve Bank of India अब इसका काम के है main function तो हम इसके आगे पढ़ेंगे लेकिन यहां पर थोड़ा साथ से देख लेते हैं क्या it is responsible for the issue and supply of Indian rupee ठीक है यह किसक इसके लिए responsible है issue and supply of Indian rupee यह currency ठीक है और manage करता है यह Indian banking system को ठीक है जितने भी bank है उसके function सारे किस कौन manage करता है यह manage करता है और जितने भी economic development के काम होते हैं ठीक है work economic development work जो है वो भी यह manage करता है वो हम आगे जब functions इसके पढ़ेंगे तो हम लोग ध्यान से देखेंगे क्या क इसके functions है क्या क्या यह करता है सारे कुछ अभी आप लोग कितना सिर्फ याद रखो कि RBI क्या है Central Bank of India Reserve Bank of India अब आते है इस पे एक logo पे ठीक है जो आप logo यहाँ पे देख रही हो इसका कभी कबार आपको question पूछ सकते हैं कि इसके logo पे यह जो बना हुआ है यह क्या है line है tiger है panther है क्या है और पीछे कौन सा पेड़ है ठीक है अब यह कौन सा पेड़ है पीछे है आपका palm tree ठीक है यह है palm tree और यह आगे है कुन यह line है tiger है यह है आपका tiger ठीक है याद रखना याद क्या रखना है दिख रहे है आपको यह tiger है और यह है palm tree और यह कहां से लिया गया है ठ ठीक है यह हो गया आपका पूछ सकते हैं टाइगर और पाम ट्री नेक्स्ट आते हैं अपनी अगली स्लाइड पे कि आर भी एस्टेबलिश कैसी हुआ अब आप लोग कहीं भी देखोगे न डेरेक्ली आपको पढ़ा दिया गया है कि आर भी एस्टेबलिश हुआ कब एक एपरल 1935 को ठीक है वहाँ पे हमको नहीं जाना है आप लोग अगर ओविशल वेबसाइट पे देखोगे सारा कुछ वहाँ पे मेंशन है मैंने हर एक चीज ओविशल वेबसाइट से लिए कोई भी मैं ऐसे वैसे चीज नहीं उठाता कहीं से भी हर एक चीज मैं ऑफिशल से बढ़ाता हूँ ठीक है तो आपको यह चीज पूछ सकते हैं जो चीज इंपॉटन्ट है मैं वही लेके आऊँगा और पूरा एक एक पॉइंट कबर होगा तो क्या है और भी एस्टेबलिश कैसे हुआ उसके पीछे की कहानी क्या है पहले डिरेक्टली नहीं पहुंचने हमने की इतनी डेट को एस्टेबलिश हो गया था पहले एक कमेटी बनाए गई कमेटी वस फॉर्मड इन नाइंटिन ट्वेंटी कहां से फ्रॉम ब्रिटिश फ्रॉम ब्रिटीन ठीक है कमेटी बुलाएगी ब्रिटेन से ठीक है कमेटी बुलाएगी कहां से ब्रिटेन से कमेटी बुलाएगी जिसको क्या बोला गया रॉयल कमिशन ओन इंडियास करंसी ए क्या नाम था कब इठाए गई थी 1920 में उसका क्या नाम था Royal Commission on India's Currency and Finance और उसको क्या बोलते थे उसको ये भी बोल सकते थे Hilton Young Committee अब Hilton Young Committee क्यों बोलते थे सर क्योंकि इसके जो Chairman थे इसके जो Head थे Committee के वो कौन थे Hilton Young थे ये सारा कुछ Official Website में मैंशन है अगर आपको कोई शक हो रहा है तो आप लोग वहां जाके देख सकते हो अब क्या हुआ इस Committee ने क्या गया 1926 में अपनी Reports सब्मिट की ठीक है अब कोई भी Company या कोई भी Committee बिठाए जाती है किसी चीज की Establishment के लिए या किसी के लिए तो वो अपनी Report unlimited करती है अपनी Report doch अब अचेंपली को summit करती है कि हमने ये ये चीज़े नोट की है ये चीज़े होती है ये ये चीज़े है थीक है उसने Report some me do के और वो reject हो गई लेकिन उसने हार नहीं मानी Committee ने उसने again Committee ने क्या किया एक अपनी Report समिट की 1933 में ठीक है और फाइनली बिल पास हो गया कब 1934 में पहले की थी पहले कमेटी कब बिठाए गई 1920 इतनी जाधा इंपॉर्टन डेट्स नहीं है आपको इसमें इसमें क्या पूछ सकते हैं आपको यही एक रॉयल कमिशन और इंडिया करंसी और फाइनस दूसरा उसका और नाम क्या था हिल्टन यंग कमेटी था ठीक है तिसरा क्या है कि बिल जो है वो कब पास हुआ वह 1934 में जिसको क्या बोलते है उसको बोला गया RBI Act of 1934 और अगर पूछा जाए सवाल की RBI जो है वो किस एक्ट के अंडर बना मतलब किस एक्ट के अंडर या किस एक्ट के थ चलते हैं आगे अब है कि कब इस्टेबलीश हुआ यह तो हमने देख लिया कि कैसे हुआ अब आपने देखा कि 1934 में एक्ट तो पास हो गया ठिक है जब भी कोई Rachel al 1919 में पास हो गया कब 1934 में अब आपको पता है कि जब कोई आल पास होता तो अभी वो पेपर पे ही था मि date आपको यह यहां से पूछ सकते हैं, इसी slide से आपको equation पूछ सकते हैं, क्या पूछ सकते हैं कि RBI कब establish हुआ हुआ 1st April 1935 को, और उसका पहला headquarter कहां था, 1st headquarter जो था उसका Kolkata में था ठीक है, 1st headquarter कहां पे था Kolkata में था, और उसको shift कर दिया गया, कब 1937 में उसके headquarter को shift कर दिया, कहां पे, Mumbai में shift कर दिया गया, इसको Dream City भी बोला जाता है, ठीक है 1935 को establish हुआ 1937 को shift कर दिया गया, उसके headquarter को कहा, Kolkata से Mumbai में shift कर दिया गया, 2 questions इससे बन सकते हैं next है अब आपको पता है, 1947 से पहले क्या था, ठीक है ये क्या था, private body थी एक RBI ठीक है, इस में से, इस slide में से क्या question पूछ सकता है, कि nationalization of RBI, मतलब RBI को कब nationalize किया गया, nationalize कब हुआ RBI, government के अंदर कब आया RBI तो वो हुआ, 1st Jan 1949, most important point, 1st Jan 1949 को ये nationalize हुआ और जैसे कि आप prepare कर रहे हो finance accounts assistant के लिए तो finance मतलब आपको ये question most important बन जाता है कि उसकी initial capital कितनी थी most important question, initial capital कितनी थी, उसकी initial capital थी 5 crore ठीक है, nationalize कब हुआ 1st Jan 1949 को, और उसकी initial capital कितनी थी, 5 crore ठीक है next आते हैं, अब इसके offices ठीक है, इसके 4 local board offices हैं, कहां-कहां पे, मुंबई में कोलकाता में, न्यू डैली में और चन्नई में ठीक है, east, west, north, south सारा कबर हो गया, ठीक है एक यहां पे, एक यहां पे, एक यहां पे तो सारा इंडिया कबर हो गया इससे 4 local offices से 4 local board से, question आ सकता है कि RBI के कितने local board offices हैं, तो हैं, 4 local board offices यह question आ सकता है, कि 4 options दी होंगे, बोला होगा, इसमें से कौन सा local board office नहीं है क्या पता, चन्नई की जगा, आपको कुछ और दे दे कोई और जगा का नाम दे दे तो बोले, कि इन में से कि कौन सा option ऐसा है कि जहां पर local board office नहीं है, तो आपको वो answer टिक करके आना है next है sir इसके कोई और offices है, क्या बिलकुल है इसके 31 और offices है पूछ सकते हैं कि other offices और कितने offices है, इसके 31 offices है जिसमें से, which includes 20 regional offices, कितने regional है 20 है, और 11 क्या है sub offices, ठीक है most important point again ठीक है, 11 क्या है, sub offices और 20 क्या है, इसके regional offices total मिला के कितने हुए, 31 offices है, ठीक है, important again next आ रहा है subsidiaries of RBI, sir, subsidiaries क्या होता है subsidiaries को, मानो आफ subsidiaries मतलब branches ठीक है, subsidiaries क्या होता है, subsidiaries मतलब branches sir, क्या यह important है, नहीं इतना important नहीं है, सिर्फ आपको क्या करना है, इसके बारे में, सबके बारे में आपको पढ़ना नहीं है, सिर्फ आपको इसके थोड़े से नाम एक बार देख लेने हैं, ध्यान से, आपको हो सकता है आपको क्या, क्या पूछ लें वो he which of the following is not the subsidiary of RBI, चार options देदेंगे आपको और बोलेंगे private limited, सबसे important ये है और ये इसके बारे में हम पढ़ेंगे क्यों पढ़ेंगे, अभी देखेंगे हम लोग कि जो notes चापने होते हैं, वो सब कोन manage करता है, कोन करता है, ये करता है, ठीक है ये important है, ये हम पढ़ेंगे 1995 में establish हुई थी, और इसका headquarter कहां पर है, बैंगलोर में है, next आते है reserve bank information technology private limited, ठीक है, 2016 में establish हुआ था, next है Indian finance technology and allied services 2016, तो ये जो है आपके ये चार्ज है, इसके subsidies हैं, आपको सिर्फ नाम याद रखने है, DICGC BRBN, MPL और rebate आपको इसको ऐसे बोल सकते हो IFTAS, ठीक है, तो आपको सिर्फ ये याद रखना है, कि ये हैं क्या, ठीक है इसके बारे में, सब के बारे में नहीं पढ़ना है, सिर्फ हमको जो पढ़ना है, वो पढ़ना है आपको, इसके बारे में reserve bank, भारती है, reserve bank note modern private limited, जो कि कब establish होई थी, 1995 में headquarter, कहाँ पर है इसके, बैंगलोर में, ये इसकी कहा है, 4 subsidiaries next आते है, अब most important point यहाँ पर क्या है, अब हमने देखा कि हमको क्या पढ़ना है, note modern private limited जो है, वो पढ़ना है, तो उसका थोड़ा सा base बनाते है, कैसे, कि पहले notes कहाँ print होते थे आपको जानने में, मतलब होगा न, interest होगा न, कहाँ print होते थे notes तो notes पहले कहाँ print होते थे, notes were printed in, ठीक है, Thomas, इसको आप panunciate आप जैसे भी करो, ठीक है तो आपको सर्फ ये, पूछ सकते हैं कि और कहाँ स्टार्ट हुई, most important है, most important point, again मैं आपको बोल रहाँ कि, इंडिया में production of notes कब और कहाँ स्टार्ट हुई, ठीक है, वो स्टार्ट हुई, with the establishment of, with the establishment of currency printing press at Nasik in Maharashtra in 1928 most important point आपको ये question मेरे इसाब से तो आएगा ही आएगा, यहां पूछ सकते हैं, जरूर पूछ सकते हैं कि, सबसे पहली printing press यां, इंडिया में notes की production सबसे पहले कहाँ स्टार्ट हुई, उस press का क्या नाम था, press का नाम था currency printing press, कहाँ पे थी, Nasik में कहाँ महाराष्टरा में, और कब हुआ, 1928 में, सबसे पहली थी और पहली चीज जब भी कोई होती है, वो important बन जाती है, और दूसरी कहाँ पे थी, देवस में, और मध्यापरदेश में, 1974 में, यह इतनी important नहीं है, लेकिन नाम आपको याद जरूर रखना है date इसकी इतनी important नहीं है, लेकिन इसकी date और नाम दोनों याद रखनी है, नासिक में पहली, नाम क्या था, currency printing press कब 1928 में और दूसरी देवस में, ठीक है, next आते है अब इसका क्या काम था, BRBN, MPL मतलब भारतिया reserve bank note, modern private limited, as we have growing population and economy ठीक है, उस time पे क्या थी, हमारी population growing थी, और economy भी growing थी, so to fulfill the gap between supply and demand of bank notes, government of India decided to form two more printing press, अब दो printing press थो हमें पता चल गया, कहां थी एक तो देवस में, ठीक है, एक देवस में, और दूसरी नासिक में, ये तो बन की लेकिन हमारी population के उसमें थी क्या थी, growing population थी तो gap fill करने के लिए supply or demand of bank notes के बीच में ठीक है, तो पहले ये project जो था दो printing press मनाने का, वो किस के under था, वो government of India के under था, बट उसको transfer कर दिया गया RBI के पास कब 1995 में, और RBI ने क्या किया, 1995 में ही RBI ने क्या किया, एक subsidiary बना डालिया अपनी जो की क्या थी, BRBN, MPL मतलब भारतिय Reserve Bank, Node Modern Private Limited, ठीक है और 1996 में क्या हुआ इस subsidiary ने, बारतिय Reserve Bank, Node Modern Private Limited ने क्या किया दो printing press जो थी, वो establish कर दी ठीक है, कहा कहा की first आपकी की मैसूरू में, करनाटका में, और second कहा की आपकी, Salboni in West Bengal सबसे पहले कहा थी, Nasik ठीक है, याद रखने आपको सबसे पहले कहा थी, Nasik, 1928 में फिर क्या थी, देवस ठीक है, 1934 इतना important नहीं है, date उनकी ठीक है, उनका नाम important है, और फिर क्या क्या है 1995 में, RBI ने एक subsidiary बनाई, बारतिय रिजर्व बैंक, Node मुद्रन Private Limited, उसने 1996 में क्या कर दिया, दो अपनी printing press establish कर दी जो की थी, एक Mysore में थी, और एक Cellboni में थी, ये most important है, आपको पूछ सकते हैं, कि इंडिया की, इंडिया के पास कितनी printing press है, ठीक है तो चार printing press है, क्या पता, आपको options में चार दे दे दें, और एक कहीं पे और नाम दे दें कोई और, तो बोले, इसमें से कुन सी ऐसी है, जो नहीं है, RBI मतलब जहां पे note, जो है, नहीं चापे चाते हैं, अब ये जो दो printing press थी, ये they results for nearly two-third of the production of notes in India, ठीक है it results for, ये दो जो थी ये जो थी, two-third production जो थी notes की, वो इनी में हुआ करती है, ठीक है, याद रखना आपको चार है, कहां कहां आप देख लेना, और पहली की date important है, नासिक थी महराश्च्रा में 1928 currency printing press, उसका नाम था most important question है आपका next आते है, structure of RBI इसमें से भी 2 question 2 से 3 question, इसमें से भी बन सकते हैं, सिर्फ इसी पार्ट में से जो structure of RBI है, कि RBI में कितने members होते हैं, total members of RBI कितने हैं, 21 members होते है पूछ सकते हैं कि full time members कितने होते हैं, full time members होते हैं 5 जिसमें एक है आपका governor और 4 हैं आपके deputy governor, अब इस समय governor कौन है, deputy governor 4 कौन है, वो भी हम आगे देखेंगे ठीक है, बता दिया, अगर पूछा पूछा जाए कि RBI के full time members कितने हैं, full time members हैं आपके 5 एक है governor, 4 हैं आपके deputy governor, next आता है और कितने और के कौन-कौन members होते हैं कौन-कौन उनको, मतलब कहां से आते हैं दो members होते हैं, जो finance ministry से होते हैं, ठीक है, 4 members होते हैं, जो local board offices, जैसे मैंने बताया था आपको, 4 local board offices ठीक है, उनके 4 members होते हैं 10 members होते हैं, वो directly appoint किये जाते हैं, by the government of India from different sectors, तो अगर आप इनको मिलाओ 10 ये होगे, 4 होगे आपके local board से 2 होगे, finance से कितनी होगे ये होगे 16, ठीक है और 5 होगे आपके full time members तो होगे 21 members total ठीक है, और ये किस act के under appoint, मतलब 21 act के under ये appoint होते हैं, इसको appoint कौन करता है इसको appoint करता है, government of India और किस act के under, under RBI Act of 1934 ठीक है next है, आप इस समय आपके governor कौन है, RBI के, इस समय आपके governor है, शक्तिकांत दास, क्वोन है, इस समय governor है, शक्तिकांत दास और deputy governor, और ये कौन से governor है 25th governor है, 25th RBI governor कोन है, यक्तिकांत दास 24th कोन थे, वो थे हमारे उर्जित पटेल ठीक है, अब चार जो है, इसके deputy governor क्या कौन-कौन है शिरी BP, कनुनगो, MK Jain MD Patra, MR Rao हो सकते हैं आपको चार ये options दे दे नीचे इसमें से एक आपको ऐसे दे दें कोई और नाम लिखते हैं और बोल दें कि इसमें से कौन सा deputy governor नहीं है या फिर चार options दे दें कि कौन सा इसमें से deputy governor है तो आपको नाम ये याद रखने होंगे अब next है कुछ important points ठीक है कि first RBI governor कौन था first RBI governor थे Osborne Smith जिसको O.B. Smith भी बोलते हैं इनका पूरा नाम क्या है Osborne Smith जिनको O.B. Smith भी बोलते हैं next है first Indian governor of RBI Indian governor ये तो थे first governor अब आगया first Indian governor कौन थे वो थे cd देश्मुक ठीक है first female आपको पता है एक तो female और उपर से first मतलब बहुत ज़्यादा important first female deputy governor कौन थे RBI की ये थी K.J. Udashi ठीक है K.J. Udashi जो थी first female deputy governor थे RBI की next है longest serving governor of RBI कौन थे sir Bengal Rama Rao जिनका tenure कितना था 7 years ठीक है next था shortest serving governor कौन है RBI के कौन थे वो थे sir Amitabh Ghosh जिनका tenure कितना था 20 days तो ये हम इतना ही रखेंगे वीडियो लंबी हो रही है आज के part में हम इतना है रखेंगे next जो part होगा इतने interesting अभी ये 4 से 5 point सिर्फ कबर हुए इसमें 10 से 15 point है जो की important है कि कौन से यासे RBI governor only RBI governor जो की prime minister बने है या फिर और जो है और जितने भी important point है मैंने सारे आगे आपके लिए बना रखे हैं सारी slide है बना रखे हैं लेकिन point वीडियो जो था लंबी हो रही है तो इतना ही आज रखेंगे हर एक point आपका cover होगा एक एक चीज़ आपकी cover होगी और हर एक point मैं आपको बताऊँगा आगे मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आपके ये सिक्के जो थे एक दो रुपे के वो बंद क्यों होगे या नए क्यों आने लगे ठीक है जो आपके 50 पैसा या 10 पैसा वो सिक्के क्यों बंद होगे सिक्कों का size क्यों decrease हो रहा है मतलब हर एक चीज जो है आपकी important इसमें हर एक point important आपका बढ़ेंगे हम लोग और next video हम लोग functions भी देखेंगे इसके तो अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आ रहा है अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे है तो like करना पहला icon को press करना ताकि आपको regular updates इसके मिलते रहें तो आज के लिए इतना ही रखेंगे thank you